हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने legal चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, बहुत समझाने के बाद और बहुत बताने के बाद, बहुत सारे लोगों से बात करने के बाद भी मैंने ये देखा कि लोग फिर भी वहीं रहते हैं जहां वो होते हैं। यानी कि आपको बहुत बार समझाया, पैनिक नहीं करना, परेशान नहीं होना, कहीं से कॉल आ जाए कि एफआईआर हुई है तो एकदम से छटपटाना नहीं है, टाइम लेना है, आराम से चलेंगे। लेकिन उसके बावजूद दोस्तों हर रोज में ऐसे ऐसे मैसेज प्राप्त होते हैं, सर बहुत अर्जेंसी है, एफआईआर के लिए फ़ोन आया था। आपको बहुत समझा दिया कि पैनिक नहीं होना, टाइम लो। दोस्तों एक बहुत सिंपल सी बात है कि आप अच्छे अच्छे घरों से संबंध रखते हैं, आप लोग अच्छे खासे पढ़े लिखे होते हैं अधिकतर मामलों में मैंने देखा, और आपके ऊपर ये सारी चीज़ें होती हैं तो आप बहुत ज़्यादा घबराने बैठ जाते हैं या एनालाइज करने बैठ जाते हैं कि आपके पास क्या क्या एविडेंस है। क्यों, किस बात से घबरा रहे हो आप, पहले बताओ। क्या हो जाएगा, कोई फांसी पे चढ़ा देगा, कोई कुछ ऐसा कर सकता है कि आपके साथ? कुछ नहीं कर सकता। जो प्रक्रिया है प्रक्रिया के अंतर्गत ही होगा जो होगा। प्रक्रिया क्या कहती है? प्रक्रिया कहती है एक एफआईआर होगी, एक मेंटेनेंस का केस आएगा, डीवी का केस आएगा, दैट्स इट, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं होगा। और इन्हीं चीजों को हमें डील करना है, फिर उसके आगे की प्रक्रिया हम तय करेंगे कि हमें क्या करना है। ये तो उनके पार्ट का है, उन्होंने कर दिया, ठीक है, उन्होंने कर दिया, हम थोड़ा सा परेशान हो गए, हम परेशान होने के बाद उससे बाहर आ गए, सारा मामला झूठा था, हमारे थोड़े से पैसे भी लग गए, हम थोड़े से परेशान भी हो गए। लेकिन दोस्तों छः से सात महीने बाद जब हम पूरी एफआईआर को डील कर लेंगे, जब हमारी बेल हो जाएगी, जब हमारे परिवार के नाम हट जाएंगे, उसके बाद सारा का सारा प्रेशर पलट करके उनके ऊपर जाता है रिवर्स में। कैसे? क्योंकि उनको लगता है, वो सोच रहे होते हैं इनकी तो गिरफ्तारी हो जाएगी, गिरफ्तारी तो किसी की हुई नहीं, उल्टा नाम ही हट गए, ठीक, धाराएं हट गई, कुछ भी नहीं हुआ, पूरे तरीके से टूटे हुए होते हैं सामने वाले उस समय पे कि इनका तो कुछ भी नहीं बिगड़ा। और आपके लिए वो एक तरह से डेड केस होता है जिसमें कुछ होना नहीं है आगे जाके, पूरे तरह से झूठ लिखा है, हर चीज का एविडेंस है। और देखा यह जाता है कि जहां एक दो साल होते हैं, सामने वाली पार्टी को फिर चुभन होने लगती है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली lawyer के थ्रू कैसे ना कैसे आपके पास आ जाता है प्रपोजल कि भाई इसको निपटा लो। अब आपने नहीं निपटाना, अब आप सोचो कि निपटा लो। निपटाने का टाइम तब था जब आपने सारी चीजें शुरू करी थी, तब हम आपको कह रहे थे निपटा लो, इन चीजों में मत पड़ो। आज आपकी अपनी जान पे पड़ेगी तो निपटाना है, अब नहीं निपटा रहे हम, अब हम केस लड़ेंगे और कोई एक रुपया भी देने की जरूरत नहीं है, बोलो जो कोर्ट से आपको बन रहा है ले लो बस, लेकिन हम अलग से आपको कुछ नहीं देंगे, कोई एक्सटॉर्शन किसी तरह का, आप चाहे वो पचास से दस पे आगे नहीं देना, दस लाख रुपए भी क्यों दें, नहीं दे रहे। आप एडमेंट हो जाओ कुछ समय के लिए कि ना आप तो हम कुछ भी नहीं दे रहे। पता नहीं कितने सारे मामले हमने ऐसे देखे जो फ्री ऑफ कॉस्ट सेट हो गए। एक मेरे पास मामला था मुंबई का, किसी डॉक्टर साहब का, वो देहरादून में आए और बहुत अच्छे हैं नेचर वाइज भी हर तरह से, और उन्होंने जब मुझे अपनी पूरी स्टोरी लाइन बताई, हमने देखा सारी चीज़ें, मतलब बहुत सारा गलत उनके साथ हुआ था। उन्होंने वाइफ को और उसकी फैमिली को पूरे तरीके से सपोर्ट किया, वाइफ भी जो है वो भी डॉक्टर हैं।
उसके बावजूद दोस्तों गलत करने वाले कभी पीछे नहीं हटते। सब कुछ 498 वगैरह सब कुछ पैक करके एक करोड़ रुपए मांगने लग गए कि इतना रुपया हमको चाहिए। डॉक्टर साहब ने कुछ नहीं दिया। डॉक्टर साहब यहाँ आए, डॉक्टर साहब ने केस लड़े, हमने उनके लिए काउंटर भी बनाए, प्लस इसके साथ साथ हमने एक क्वेश्चनिंग फाइल करी उनके फादर की तरफ से। क्वेश्चनिंग जस्ट एडमिट ही हुई थी, समय गुजर गया, दो साल गुजर गया, कल आ गई कि भाई इसमें कुछ हो तो रहा नहीं है, ना ये जेल गए, ना इनका हॉस्पिटल बंद हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। बहुत कुछ बुरा सोच लिया था हमने अपने मन में, बहुत सारे ख्याल बना रखे थे, लेकिन उनमें से एक भी चीज़ पूरी नहीं हुई। तो आगे निपटाने पे, अब इसको निपटा लेते हैं। म्यूचुअल डाइवोर्स हुआ विदाउट एनी एलिमनी। मन तो कर रहा है डॉक्टर साहब का नाम ले लूं, लेकिन थोड़ा सा प्राइवेसी भंग होगी। तो मेन बात है ना वो ये है कि इस तरह के लोग बहुत सारे और इस तरह के केस बहुत सारे हैं। तो ये सारा माइंड गेम है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। और इस माइंड गेम से आप डरने लग जाते हो। अरे एक बंदे को मैं कह रहा हूं कि भाई 125 सीआरपीसी की तारीख मत जाओ अगली डेट पे, और वो समन में तो ऐसा लिखा हुआ है कि एक्सपार्टी कार्रवाई हो गई, तो मतलब आप जब विश्वास ही नहीं रखोगे तो कैसे आप आगे बढ़ोगे? इतनी बड़ी प्रक्रिया सालों की, आपको कहीं ना कहीं किसी मोड़ पे आके तो थोड़ा सा ट्रस्ट तो रखना पड़ेगा, वरना तो फिर किसी एडवाइस का कोई मीनिंग ही नहीं रह गया। और मैंने देखा आधे से ज़्यादा लोग परेशान भी इसलिए रहते हैं क्योंकि वो खुद ही कंफ्यूज होते रहते हैं, खुद ही अपने एजम्पशन लगाते रहते हैं, ऐसा होगा तो ये होगा, ऐसा होगा तो ये होगा, ऐसा होगा तो ये होगा। इतना आपको सोचने की आवश्यकता नहीं है। इतना क्यों सोच रहे हैं आप, कोई रीजन ही नहीं है, मत सोचिए ना, जरूरत नहीं है। जब जो चीज़ होगी तब देखेंगे, और जो होना है सो होना है, उसे आप रोक तो सकते नहीं, और जो नहीं होना वो नहीं होगा, और जो नहीं होना उसके बारे में भी आप सब सोच करके परेशान हो रहे हो, डिप्रेशन में जा रहे हो। ऐसे मामले आते हैं कि किसी को पैनिक अटैक हो गया, किसी को हार्ट अटैक आ गया। तो इन चीज़ों का क्या मतलब है? आप उन सारी चीज़ों के बारे में सोच के परेशान हो रहे हो जो शायद कभी होनी ही नहीं है। बहुत ही ज़्यादा हो गया, वर्स्ट से वर्स्ट क्या होगा, नहीं आएंगे सेटलमेंट पे, नहीं मानेंगे, केस चलाएंगे, चलाते रहो, आप अपनी लाइफ शुरू कर लेना आगे। शादी तो नहीं कर सकते, यही तो कानून है, मत करो शादी, लेकिन ठीक है आपके केसेस चल रहे हैं, आप अपनी लाइफ में आगे मूव ऑन कर लो, बात खत्म, लड़ते रहो केस, चलते रहो केस, क्या फर्क पड़ता है। जितनी सहजता से, जितनी सरलता से आप चीज़ों को एक्सेप्ट करोगे उतना अच्छा है। 90% केसेज दो साल के बाद ऐसी स्थिति आ जाती है कि आपका कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, और वो भी जो अमाउंट उन्होंने बताई होती है स्टार्टिंग में उसके 10% पे। ठीक, तीन साल के बाद, चार साल के बाद चार लाख पांच लाख में सेटलमेंट होते हैं। और कुछ लोग हट्ठी होते हैं जिन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, जितना मर्जी समझा लो, उन्हें दिख रहा होता है कि हमारे बच्चे का जीवन खराब हो रहा है, लेकिन वो सेटलमेंट करने को रेडी नहीं है, उनकी नाक नीचे हो रही होती है बात करते हुए किसी से भी, चाहे लड़के वाले हों चाहे लड़की वाले हों, नहीं करते सेटलमेंट, लड़ते रहेंगे लड़ते रहेंगे, आठ साल हो गए, दस साल हो गए, बारह साल हो गए। अरे किस ईगो के लिए आप लड़ रहे हो, लाइफ खराब हो रही है, लेकिन उनको नहीं दिख रहा। ऐसे लोग हैं। अगर आपको भी सामने वाला ऐसा मिला है तो ठीक है, फिर वो लड़ते रहे, उसमें तरीका वही है, आप अपनी लाइफ में मूव ऑन करो, जो आपका मेंटेनेंस बंदा है स्ट्रेटेजिकली जैसे जैसे चलना है वैसे वैसे चलाते रहो। मैं इतना दावे से कह सकता हूं कि कोई भी महिला जो उसको मेंटेनेंस बना है और जो उसको मेंटेनेंस एक्चुअल में मिल रहा है उससे संतुष्ट नहीं होगी। तो दोस्तों फिर ऐसे में उसको भी तो कहीं ना कहीं सोचना चाहिए कि इससे अच्छा है कि मैं वन टाइम जो हो रहा है आराम से बैठ के, जिसमें दोनों पक्षकारों की इज्जत हो, इसको निपटा लें। सालों तक कोर्ट में घूमना, शोभा का काम बिल्कुल भी नहीं है और वास्तव में लास्ट में आपको मिलता भी कुछ नहीं है। पछतावा होता है बहुत कि इससे अच्छा हमने स्टार्टिंग में इसको कर लिया होता, इतना सारा समय भी बच जाता, कुछ पैसा भी मिल जाता, दोनों पक्षकारों की इज्जत भी रहती, एक दूसरे के लिए थोड़ी सी मन में रिस्पेक्ट भी रहती, पर नहीं समझते। तो दोस्तों आप डरो मत, आगे बढ़ो और हर चीज का समाधान है। टाइम गेम है, माइंड गेम है।